Hello everyone, this is Vijendra Kumar, your chemistry educator. क्या हाल चाल, कैसे हैं आप लोग, कैसी चल रही है आप लोगों की CUET की तैयारी? अब बस कुछ ही दिन बचे हुए हैं और हमारी pw की पूरी टीम मिलके, सारे टीचर मिलके वो हर संभव कोशिश कर रहे हैं जिससे आपके मार्क्स इस एग्जाम में इंक्रीज हो सके, आपको अच्छे नंबर मिल सके। तो P block में ऑलरेडी मैंने बहुत आपके लिए बहुत सारा कंटेंट दिया है, शॉर्ट नोट्स भी दिया है, हैंड रिटन नोट्स भी दिया है, बट उसके बाद भी मुझे लगा कि कुछ बच्चों को दिक्कत है क्योंकि ये चैप्टर आप पहली बार पढ़ रहे हैं, पहले कभी आपने पढ़ा नहीं है। तो जब भी आप किसी चीज को पहली बार पढ़ते हैं तो उसमें आपको दिक्कत होती ही है, ठीक है। तो एक आखिरी निचोड़ में 20 मिनट से 15 से 20 मिनट, 15 से 20 मिनट में पूरे P block का निचोड़ और क्या इंपॉर्टेंट है, क्या आ सकता है, उसको इस वीडियो के माध्यम से आपको देने की एक कोशिश कर रहा हूं। और ये वीडियो वो बच्चे भी देख सकते हैं जो किसी कारण से वो 4 घंटे का वीडियो या मैराथन का P block नहीं देख पाए हैं। बट मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि चाहे आप 2x स्पीड पर ही देखें, लेकिन मैराथन का P block जरूर देखें। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं बिना समय बर्बाद किए हुए। तो स्टार्ट कर रहे हैं P block. तो एकदम टू द पॉइंट बात करेंगे। P block आपका ग्रुप 13 से लेकर ग्रुप 18 तक होता है, लेकिन हम लोगों को 15 पढ़ना है, 16 पढ़ना है, 17 पढ़ना और 18 पढ़ना है। तो सबसे पहले आपको अकरेंस देख रहा है, दिखा रहा हूं मैं कि अकरेंस में किस टाइप का सवाल आपसे पूछा जा सकता है, आपको क्या याद रखना है। तो नाइट्रोजन में आपको याद रखना है कि NaNO3 को हम लोग चाइल्ड सॉल्टपीटर कहते हैं और KNO3 को इंडियन सॉल्टपीटर कहते हैं, यह आपको ध्यान रखनी है। एपेटाइट फैमिली का फॉर्मूला आपको याद रखना है, यहाँ Ca2 plus और PO4 three minus ion होता है और डॉट सी एक्स टू रहता है। X के जगह पर आप फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन और OX use कर सकते हैं। अगर आप फ्लोरीन रख देंगे तो ये फ्लोरोएपेटाइट हो जाएगा, X के जगह पर फ्लोरीन रखते ही ये फ्लोरोएपेटाइट में कन्वर्ट हो जाएगा, OX रखेंगे तो हाइड्रोक्सी एपेटाइट हो जाएगा। जिप्सम का फॉर्मूला आपको याद रखना है, Epsom salt MgSO4.7 water, barite आपका BSO4, galena आपका PbS, जिंक ब्लेंड आपका ZnS होता है, कॉपर पायराइट CuFeST होता है और फ्लोरोस्पार इज CaF2 और cryolite is Na3LF6। Fluoroapatite आपको यहां से ही बताया जा चुका है, Ca3PO4 whole twice और डॉट CaF2। देखिए ये और ये दोनों सेम है, यहां 3 से मल्टीप्लाई करिए, 3 इंटू थ्री नाइन और 3 इंटू टू सिक्स, यही आपका आ जाएगा।
एक और चीज ध्यान रखिएगा कि अगर आप नोबल गैस की बात करते हैं तो नोबल गैस में आपके सारे गैस आपके एटमॉस्फेयर में एग्जिस्ट करते हैं, लेकिन आपका रेडॉन और ऑग्नेसॉन, ठीक है, आपका एटमॉस्फेयर में एग्जिस्ट नहीं करता है। तो आपसे सवाल पूछा जा सकता है कि इनमें से कौन से एलिमेंट आपके एटमॉस्फेयर में एग्जिस्ट करते हैं, तो उसमें ऑप्शन में रेडॉन रहेगा, मोस्टली रेडॉन रहता है, ऑग्नेसॉन जनरली ऑप्शन में नहीं दिया जाता है, बट मैं आपको दोनों बता रहा हूं। तो इस तरह से हमने अकरेंस पूरा देख लिया एक से दो मिनट में। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं इंपॉर्टेंट ट्रेंड्स का। तो इंपॉर्टेंट ट्रेंड्स में कुछ चीजें आपको अगर ऑलरेडी पता है तो ये आप आसानी से कर सकते हैं। जैसे आप जब भी नीचे जाते हैं आपका एटॉमिक रेडियस क्या होता है, इंक्रीज करता है, और रेडियस इंक्रीज करता है तो आपका आयोनाइजेशन यहां इंक्रीज लिख देता हूं, यहां डिक्रीज लिख देता हूं, एरो से आप कंफ्यूज हो जाएंगे। आयोनाइजेशन एनर्जी आपका डिक्रीज होता है, इलेक्ट्रॉन निगेटिविटी आपका डिक्रीज होता है, इलेक्ट्रॉन एफिनिटी आपका डिक्रीज होता है, राइट। और melting point, boiling point mass बढ़ने की वजह से इंक्रीज करता है जनरली। और आपका डेंसिटी की बात करते हैं तो डेंसिटी आपका भी इंक्रीज करता है। तो यही सारी चीजें लगने वाली है इंपॉर्टेंट ट्रेंड्स में। तो आप देख सकते हैं बिना किसी एक्सेप्शन के नीचे जा रहे हैं तो एटॉमिक रेडियस इंक्रीज कर रहा है, बिस्मथ का सबसे ज्यादा है, आयोनाइजेशन एनर्जी डिक्रीज कर रहा है, इलेक्ट्रॉन निगेटिविटी डिक्रीज कर रहा है, लेकिन बीआई और एसबी का सेम है, याद रखिएगा, ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। मेल्टिंग पॉइंट इसका नाइट्रोजन फैमिली की बात करेंगे तो मेल्टिंग पॉइंट का ऑर्डर थोड़ा सा डिफिकल्ट है और डिफिकल्ट है तो पूछा जा सकता है, ध्यान रखना। होता क्या है इस ऑर्डर में कि अगर आप बात करते हैं नेहा, प्रियंका, ऐश्वर्या सब बीमार है, तो इसमें एस तक आपका इंक्रीज करता है फिर डिक्रीज करता है, तो सबसे ज्यादा एस का हो जाता है, फिर आप नीचे से लिखते हैं सबसे ज्यादा एस, फिर आप नीचे से लिखते हैं एस बी, बी आई, फिर पी और एन। यहां से यहां तक क्या हुआ, इंक्रीज किया, तो सबसे ज्यादा एस फिर डिक्रीज किया, ऐसा कॉन्सेप्ट है, तो आपका मेल्टिंग पॉइंट हो गया। बॉइलिंग पॉइंट में देखेंगे डाउन द ग्रुप इंक्रीज कर रहा है, नेहा, प्रियंका, ऐश्वर्या सब बीमार है, बस यहां सब एसबी को यहां रहना चाहिए था, बीआई को यहां रहना चाहिए था, यहां पर थोड़ा सा स्वैपिंग हो गया, चेंज हो गया, इस चीज को ध्यान रखेंगे। डेंसिटी की बात करेंगे तो नीचे जाते हैं तो डेंसिटी आप, आपका इंक्रीज कर रहा है, कोई एक्सेप्शन नहीं है। तो पूरे इस जो आपके सामने लिखा हुआ है इसमें आपको क्या ध्यान रखना है, क्या याद रखना है, आपको मेल्टिंग पॉइंट, बॉइलिंग पॉइंट और इलेक्ट्रॉन निगेटिविटी पे फोकस रखनी है, बाकी तो सिंपल ऑर्डर है। उसी तरह से एटॉमिक रेडियस यहां भी आपका इंक्रीज करेगा विदाउट एनी एक्सेप्शन के ऑक्सीजन फैमिली में। आयोनाइजेशन इंथैल्पी आपका देख रहे हैं कि डिक्रीज कर रहा है। इलेक्ट्रॉन गेन इंथैल्पी का ऑर्डर ध्यान रखिएगा, इसमें ये आपसे पूछा जा सकता है, ध्यान रखिएगा।
उससे टेपो की हम लोग बात कर रहे हैं तो ये आपका ऑक्सीजन का सबसे, सॉरी सल्फर का सबसे ज्यादा होता है। ऑक्सीजन को उठा के लास्ट में पटक दीजिए और डाउन द ग्रुप आपका ये डिक्रीज करता है, तो सबसे ज्यादा सल्फर, सेलेनियम, टेलुरियम, पोलोरियम और लास्ट में आपका ऑक्सीजन हो जाता है। सबसे कम ऑक्सीजन हो जाता है, ध्यान रखिएगा, सबसे कम ऑक्सीजन का होता है, सबसे ज्यादा सल्फर का होता है। Electron gain enthalpy, electron negativity down the group decrease कर रहा है, कोई एक्सेप्शन नहीं है। मेल्टिंग पॉइंट इंक्रीज कर रहा है, बस एक छोटा सा एक्सेप्शन है कि लास्ट में चेंज हो गया है, यहां पर स्वैप मार दिया है। जैसा अभी आपने नाइट्रोजन फैमिली के बॉइलिंग पॉइंट का ऑर्डर में देखा था, वो सेम चीज यहां पर हो रही है कि उससे टेपो, मतलब पहले टेलोरियम लास्ट में पोलोनियम होना चाहिए था, यहां पे बदल गया है। बॉइलिंग पॉइंट में भी वही चीज हुआ है, इंक्रीज कर रहा है बट यहां पे बदल गया है। डेंसिटी में कोई एक्सेप्शन नहीं है, डाउन द ग्रुप इंक्रीज कर रहा है। तो एक्सेप्शन कहां कहां है आपको यह ध्यान रखना है, बॉइलिंग पॉइंट में है, मेल्टिंग पॉइंट में है और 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 आपका इलेक्ट्रॉन गेन इंथैल्पी में है। चलिए अभी आपका खत्म हो गया। और हेलोजन फैमिली की बात करेंगे तो इसमें बहुत कम एक्सेप्शन पाया जाता है। डाउन द ग्रुप जाइएगा, रेडियस आपका इंक्रीज करेगा, आयोनाइजेशन इंथैल्पी आपका डिक्रीज करेगा। इलेक्ट्रॉन गेन इंथैल्पी में बस आपको एक छोटी सी चीज ध्यान रखनी है कि क्लोरीन का ज्यादा होता है फ्लोरीन से, बाकी ऑर्डर डिक्रीजिंग है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। Electron negativity down the group decrease करेगा, देखिए डिक्रीज कर रहा है, फ्लोरीन का सबसे ज्यादा, आयोडीन का सबसे कम। Melting point down the group increase करता है तो इंक्रीज कर रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। बॉइलिंग पॉइंट इंक्रीज कर रहा है, इंक्रीज कर रहा है, कोई एक्सेप्शन नहीं है। डेंसिटी इंक्रीज करता है, इंक्रीज कर रहा है, कोई एक्सेप्शन नहीं है। और बॉन्ड डिसोसिएशन इंथैल्पी का ऑर्डर थोड़ा सा यहां पे डिफिकल्ट है, इसमें आप लोग ट्रिक याद रखिएगा, मेरा बीकेटी विजेंद्र कुमार ट्रिक, कल बारात फिर आई, कल बारात फिर आई, और ये सीयूईटी का पूछा हुआ क्वेश्चन है, मोस्ट वांटेड क्वेश्चन है। कल बारात फिर आई, कल बारात फिर आई, फ्लोरीन का कम होता है क्लोरीन से, क्योंकि फ्लोरीन में lone pair lone pair repulsion होता है। Oxidising character down the group decrease करेगा तो फ्लोरीन का सबसे ज्यादा होगा, और हाइड्रेशन इंथैल्पी आपका डाउन द ग्रुप डिक्रीज करेगा तो सबसे ज्यादा फ्लोरीन का होगा, कोई एक्सेप्शन में यहां पर कोई एक्सेप्शन नहीं है ऑर्डर में। तो आपको ध्यान क्या रखना है, फोकस क्या रखना है, ये मैं आपको बता देता हूं। आप इसमें इलेक्ट्रॉन गेन इंथैल्पी का ऑर्डर ध्यान रखिएगा, राइट। आप मेल्टिंग पॉइंट बॉइलिंग पॉइंट के ऑर्डर में कोई चेंजेस नहीं है। एक्सेप्शन की बात करेंगे तो मात्र हमको लग रहा है कि एक आपका यहां पे एक्सेप्शन है और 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 मुझे कहीं एक्सेप्शन देखने को नहीं मिल रहा है। एक बॉन्ड डिसोसिएशन इंथैल्पी में एक्सेप्शन है, इसमें ज्यादा एक्सेप्शन नहीं है। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं ग्रुप नंबर 18 के ट्रेंड्स का। तो ग्रुप नंबर 18 का ट्रेंड्स ज्यादा पूछा नहीं जाता है, इसमें ज्यादा एक्सेप्शन भी नहीं है। देखिए atomic radius down the group increase करता है तो इंक्रीज कर रहा है, आयोनाइजेशन इंथैल्पी डिक्रीज कर रहा है तो डिक्रीज कर रहा है। एक्सेप्शन आपको इलेक्ट्रॉन गेन इंथैल्पी में देखने को मिल रहा है, जो आप यहां से देख सकते हैं, ज्यादा फोकस देने की जरूरत नहीं है। मेल्टिंग पॉइंट इंक्रीज करता है तो इंक्रीज कर रहा है, बॉइलिंग पॉइंट इंक्रीज करता है तो इंक्रीज कर रहा है, डेंसिटी आपका इंक्रीज करता है तो इंक्रीज कर रहा है, तो ज्यादा एक्सेप्शन नहीं है। तो अगर आपको ये चीजें याद है कि डाउन द ग्रुप जाने पे रेडियस बढ़ेगा, आयोनाइजेशन एनर्जी घटेगा, इलेक्ट्रॉन निगेटिविटी घटेगा, इलेक्ट्रॉन की इंथैल्पी घटेगा, मेल्टिंग पॉइंट बढ़ेगा, बॉइलिंग पॉइंट बढ़ेगा, डेंसिटी बढ़ेगा। ऑक्सीडाइजिंग कैरेक्टर की बात करेंगे तो वो घटेगा, तो आपका सारा काम हो जाएगा, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं ऑक्सीडेशन स्टेट का। तो ऑक्सीडेशन स्टेट में दो चीजें आप ध्यान रखेंगे कि जैसे हम लोग बात करते हैं नेहा, प्रियंका, ऐश्वर्या सब बीमार है, तो इसमें क्या होता है, इसका मैक्सिमम ग्रुप नंबर इसका 15 है, तो 10 घटाइएगा तो मैक्सिमम ऑक्सीडेशन नंबर 5 आएगा, इसमें से 2 घटाइए तो 3 आया। तो जो पहला है इसको बोलिए एच ओ एस, इसको बोलिए एल ओ एस। तो एच ओ एस का स्टेबिलिटी नीचे जाने पर डिक्रीज करता है, इसका जो स्टेबिलिटी होगा नीचे जाने पर डिक्रीज करेगा, और एल ओ एस का इंक्रीज करेगा because of inert pair effect. मतलब आपका बी आई प्लस फाइव में स्टेबल नहीं होगा, प्लस थ्री में होगा। साथ ही साथ आपका nitrogen minus three oxidation state भी शो करता है। तो जब भी माइनस ऑक्सीडेशन स्टेट की बात आए तो माइनस ऑक्सीडेशन का मतलब इलेक्ट्रॉन को खींचना, जैसे जैसे नीचे जा रहे हैं इलेक्ट्रॉन को खींचने की क्षमता घट रही है, तो माइनस ऑक्सीडेशन स्टेट शो करने की भी जो टेंडेंसी है, जो क्षमता है, वो भी घट रही है। और नीचे वाले मेटल भी होते हैं तो मेटल ऑक्सीडेशन स्टेट माइनस में शो नहीं करते हैं, इसलिए बी आई आपका माइनस थ्री में कंपाउंड नहीं बनाता है। ठीक है, चलिए तो ये भी हम लोग लिख सकते हैं कि इसका भी स्टेबिलिटी डाउन द ग्रुप जाएँगे तो क्या होगा, आपका डिक्रीज करेगा, नाइट्रोजन माइनस थ्री में ज्यादा स्टेबल होगा। सेम चीज अगर बात करेंगे तो उससे टेपो में भी होता है। यहां से एक नीट में भी सवाल बना था कि आप माइनस टू ये शो तो करते हैं लेकिन माइनस टू की स्टेबिलिटी नीचे जाने पर घटती है, इसलिए पोलोनियम माइनस टू नहीं शो करता है। अगेन इसमें भी आ जाएगा कि आपका मैक्सिमम होगा सिक्स और उसके नीचे होगा फोर, तो सिक्स की स्टेबिलिटी नीचे जाने पर घटेगी, फोर की बढ़ेगी because of inert pair effect. चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं एनोमलस बिहेवियर में। तो आपको ध्यान रखना है सेकेंड पीरियड का कोई भी एलिमेंट है उसके एनोमलस बिहेवियर का मात्र तीन कारण है कि उसका साइज सबसे छोटा होता है, आयोनाइजेशन इंथैल्पी हाई होता है और इलेक्ट्रॉन निगेटिविटी भी हाई होता है और उसमें डी ऑर्बिटल नहीं होता है। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है। और सेकेंड पीरियड के सारे एलिमेंट का मैक्सिमम कोवैलेंसी चार होता है, क्योंकि उसके पास डी ऑर्बिटल नहीं होता है तो चार से ज्यादा बॉन्ड नहीं बना सकता है, इसलिए नाइट्रोजन N C L five नहीं बना पाता है, लेकिन P C L five बन जाता है। ठीक है, और यह भी ध्यान रखिएगा कि सिंगल एन एन बॉन्ड आपका वीक होता है सिंगल पीपी बॉन्ड से, क्योंकि यहां पर आपका lone pair lone pair repulsion आ जाता है, तो लोन पेयर यहां पास है तो ज्यादा झगड़ा होगा, ज्यादा लड़ाई होगा, ज्यादा रिपल्सन होगा, यहां दूर है तो कम रिपल्सन होगा, तो सिंगल पीपी बॉन्ड आपका ज्यादा स्ट्रांग होगा। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं हम लोग कुछ और इंपॉर्टेंट ट्रेंड्स का, हाइड्राइड का। यहां हाइड्राइड में देखेंगे तो ये सब नाइट्रोजन से रिएक्ट कर, नाइट्रोजन जब हाइड्रोजन से रिएक्ट करेगा तो अमोनिया बनाएगा। तो हाइड्राइड में एक चीज आपको ध्यान देने वाली बात है कि आपके फोन में हाइड्रोजन बॉन्ड होता है, जहां जहां हाइड्रोजन बॉन्ड लगेगा आपका मेल्टिंग पॉइंट बढ़ेगा। तो मेल्टिंग पॉइंट, बॉइलिंग पॉइंट आपके दो चीजों पर डिपेंड करता है, या तो हाइड्रोजन बॉन्ड या मास पे, तो दोनों को देखना पड़ेगा। तो अगर आप देखेंगे तो अमोनिया का यहां पर सबसे ज्यादा मेल्टिंग पॉइंट दिखाया गया है, क्योंकि अगर आप इस ऑर्डर में बात करते हैं N H three, P H three, S H three, S B H three, B I H three, तो इसमें यहां पर हाइड्रोजन बॉन्ड की वजह से मेल्टिंग पॉइंट ज्यादा होगा। और उसके बाद नीचे वाले में आपको मास देखना होगा, तो सबसे ज्यादा एस बी एच थ्री का होगा। बी आई एच थ्री का मेल्टिंग पॉइंट का ऑर्डर हम लोग नहीं देखते हैं, तो सबसे ज्यादा एन एच थ्री, फिर S B H three, S H three और पी एच थ्री। बॉइलिंग पॉइंट का ऑर्डर देखेंगे तो ये थोड़ा ऑर्डर गड़बड़ है, सबसे ज्यादा B I H three then S B H three और फिर एन एच थ्री आता है, ध्यान रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट ऑर्डर है। फिर एस एच थ्री और पी एच थ्री होगा। इन दोनों में अगर पूछा जाए किसका बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा होगा तो एस एच थ्री का होगा, क्योंकि इसके पास मास ज्यादा है। ठीक है, बॉन्ड लेंथ नीचे जाने पर इंक्रीज करेगा तो बॉन्ड स्टेबिलिटी, थर्मल स्टेबिलिटी दोनों डिक्रीज करेगा, ये दोनों ऑर्डर इजी है। ठीक है, ये भी हो गया। रिड्यूसिंग कैरेक्टर की बात करेंगे तो जैसे जैसे नीचे जाएंगे आपका हाइड्रोजन रिलीज करने का टेंडेंसी बढ़ेगा, तो रिड्यूसिंग कैरेक्टर नीचे जाने पर सभी ग्रुप में आपका इंक्रीज करता है। बेसिक स्ट्रेंथ की बात करेंगे तो बेसिक स्ट्रेंथ डिक्रीज करेगा, क्योंकि नीचे जाते हैं तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी आपका साइज बढ़ने की वजह से कम होते जाता है, तो ये ऑर्डर इंपॉर्टेंट है, एन एच थ्री का ज्यादा होता है। बॉन्ड एंगल आपका डिक्रीज करेगा नीचे जाने पर, क्योंकि एस कैरेक्टर आपका डिक्रीज करता है और इलेक्ट्रॉन निगेटिविटी डिक्रीज करता है। मेल्टिंग पॉइंट की बात करेंगे तो यहां भी वाटर का ज्यादा होगा क्योंकि हाइड्रोजन बॉन्ड लग रहा है। बॉइलिंग पॉइंट में भी वाटर का ज्यादा होगा क्योंकि हाइड्रोजन बॉन्ड लग रहा है, तो सबसे ज्यादा वाटर होगा। अगर आप इसमें बात करेंगे H two A, H two S, H two S C, H two T में बात करेंगे अगर आप, तो सबसे ज्यादा आपका इसका होगा, फिर आपका नीचे वाला आ जाएगा क्योंकि यहां पे मास लग जाएगा या हाइड्रोजन बॉन्ड लग जाएगा, तो ये दोनों ऑर्डर हो गया। बॉन्ड लेंथ आपका इंक्रीज करेगा, bond stability, bond energy decrease करेगा। रिड्यूसिंग कैरेक्टर यहां भी आपका डाउन द ग्रुप इंक्रीज करेगा, क्योंकि नीचे जा रहे हैं तो बॉन्ड लेंथ बढ़ रहा है तो हाइड्रोजन रिलीज करने की टेंडेंसी बढ़ रही है, तो नीचे वाला जल्दी हाइड्रोजन रिलीज करेगा, तो एच टू टी का रिड्यूसिंग कैरेक्टर ज्यादा होगा, एच टू एस का कम होगा। आपका वाटर रिड्यूसिंग कैरेक्टर नहीं शो करता है, याद रखिएगा। और अगर एसिडिक स्ट्रेंथ की बात करेंगे तो अगेन सेम चीज होगा, ये आपका बॉन्ड वीक है हाइड्रोजन और टी का, तो ये जल्दी एच प्लस देगा तो ज्यादा एसिडिक होगा, ये कम एसिडिक होगा, तो ग्रुप में एसिडिक कैरेक्टर हाइड्राइड का हमेशा बढ़ता है। ठीक है, बॉन्ड एंगल आपका यहां भी डिक्रीज कर जाएगा। इसमें बात करेंगे तो मेल्टिंग पॉइंट के ऑर्डर में एच आई का सबसे ज्यादा होगा, then H F, H B R, S C L. यहां पर मास डोमिनेट करेगा, यहां पे आपका हाइड्रोजन बॉन्ड लग जाएगा। बॉइलिंग पॉइंट में हाइड्रोजन बॉन्ड लग के एच एफ सबसे ज्यादा होगा, देन नीचे से आएगा H I, H B R, S C L, और बॉन्ड लेंथ यहां पर भी इंक्रीज करेगा, बॉन्ड एनर्जी डिक्रीज करेगा, स्टेबिलिटी डिक्रीज करेगा, acidic strength down the group increase करेगा, क्योंकि ये जल्दी एच प्लस देगा, ये देर से एच प्लस देगा, तो ये खत्म हो गया।
अब बात करेंगे हम लोग एलोट्रॉपिक फॉर्म का, तो फास्फोरस के दो एलोट्रॉप्स होते हैं जो इंपॉर्टेंट है, एक होता है व्हाइट, दूसरा होता है रेड। तो व्हाइट को जलाते हैं तो रेड बनता है, कागज जलाइएगा व्हाइट कागज जलाइएगा रेड हो जाता है। दोनों में डिफरेंस याद रखना है कि व्हाइट फास्फोरस आपका ट्रांसलूसेंट वैक्सी सॉलिड है, ये red phosphorus possess iron grey lustre, इसमें आयरन ग्रे लस्टर पाया जाता है, ये पॉइजनस होता है, ये नॉन पॉइजनस होता है, ये insoluble in water but soluble in carbon disulphide होता है, लेकिन ये दोनों में इनसॉल्युबल होता है, ये डार्क में आपका ग्लो करता है। बस इतना आपको ध्यान रखना है। ये आपका ज्यादा रिएक्टिव होता है व्हाइट फास्फोरस, ये व्हाइट है और ये रेड है, तो व्हाइट ज्यादा रिएक्टिव होता है, रेड फास्फोरस कम रिएक्टिव होता है। रेड फास्फोरस आपका व्हाइट फास्फोरस से ही मिलके बनता है, ऐसा पॉलीमेरिक चेन लाइक स्ट्रक्चर होता है। अब सल्फर की बात करेंगे एलोट्रोपिक फॉर्म में, तो दो टाइप का सल्फर होता है, अल्फा सल्फर और बीटा सल्फर। अल्फा सल्फर को रोम्बिक सल्फर और येलो सल्फर भी कहते हैं, ये येलो इन कलर होता है, insoluble in water but dissolve in some extent in benzene, alcohol और ईथर में ये सॉल्युबल होता है, कार्बन डाइसल्फाइड में भी होता है। ये आपका सॉल्युबल होता है सी एस टू में। फॉर्म्स ये देखिए बनाया जाता है जो आपका अल्फा सल्फर से बी कैसे बनाया जाता है, अल्फा सल्फर को हीट किया जाता है तो बीटा सल्फर बनता है, मतलब अल्फा सल्फर से ही बीटा सल्फर बनाया जाता है। और टेम्परेचर यूज करते हैं 369, इस टेम्परेचर पे ले जाएंगे तो अल्फा बीटा में कन्वर्ट हो जाता है, इसलिए इस टेम्परेचर को ट्रांजिशन टेम्परेचर कहा जाता है। चलिए अब हम लोग यहां पर बात करेंगे ऑक्सो एसिड्स का, ठीक है, ऑक्सो एसिड का 25 मिनट लग जाएगा, ठीक है, पूरी कोशिश कर रहा हूं कि 20 मिनट में कर दूं, बट 20 मिनट नहीं 25 मिनट लग जाएगा, अभी मैंने समय देखा। तो यहां पर देखिएगा, तो आप लोगों को ऑक्सो एसिड में मात्र एक चीज ध्यान रखनी है कि जब प्लस वन ऑक्सीडेशन स्टेट आएगा तो आप हाइपो अस लगाना नहीं भूलेंगे, और जब आपका प्लस थ्री आएगा तो सिर्फ अस लगेगा या ऑर्थो अस लगेगा, फाइव में इक लगेगा और सेवन में क्या लगेगा, पर इक लगेगा। उसी तरह से अगर इवन होगा तो फोर में अस लगेगा और सिक्स में इक लगेगा। इतना हो गया तो आपका काम हो गया। जैसे यहां देखिए ये आपका ऑर्थोफॉस्फोरिक एसिड है तो इक लग गया फॉस्फोरिक, तो मतलब प्लस फाइव ऑक्सीडेशन होगा, एच थ्री पी ओ फोर आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर फाइव ऑक्सीडेशन स्टेट हो गया, एच थ्री पी ओ फोर का स्ट्रक्चर हो गया। देखिए आगे देखिए हाइपोफॉस्फोरस बोल रहा है, मतलब प्लस वन ऑक्सीडेशन स्टेट होगा, H three P O two होगा, देख लीजिए प्लस वन आ गया। ये ऑर्थोफॉस्फोरस कह रहा है मतलब प्लस थ्री होगा, H three P O three होगा, प्लस थ्री आ जाएगा, ठीक है। ये देखिए पायरो कैसे बनता है, जब हम लोग पानी निकालते हैं तो पायरो बनता है, जब दो H three P O four से पानी निकाल देंगे तो आपका पायरोलिसिस हो जाएगा और क्या बन जाएगा, H six P two O eight से एक पानी निकालिएगा क्या बनेगा, H four P two O seven बन जाएगा। ये आपका पायरोइक होगा। उसी तरह से पायरोअस भी होता है। मेटाफॉस्फोरिक क्या होता है, इसमें आपका H P O three unit पाया जाता है होल एन करके। जैसे आपको देखिए यहां पर साइक्लोट्राइमेटाफॉस्फोरिक एसिड में क्या होगा, हर फास्फोरस पे एक डबल बॉन्ड और एक OH ग्रुप होगा और दोनों बीच में ऑक्सीजन से जुड़े रहेंगे। और अगर आपका पॉलीमरिक चेन होगा तो वही होगा, हर फास्फोरस पे एक डबल बॉन्ड और एक OH रहेगा और दोनों पी डबल बॉन्ड ओ से जुड़े रहेंगे। इसी तरह से आप देखेंगे तो यहां पर जब अगर आपका H2SO3 रहता है, प्लस फोर रहता है तो सल्फरस एसिड होता है, और H2SO4 होता है तो प्लस सिक्स होता है, सल्फ्यूरिक एसिड होता है। और पर ये देखिए पायरो कब बनेगा, जब दो को मिला के आप दो ये ले लीजिए, H two S O four ले लीजिए और पानी निकाल दीजिए, तो आपका क्या बन जाता है, यहां से पानी निकालने से, यहां से पानी निकालिएगा तो H two S two O seven बन जाता है, जिसको ओलियम कहा जाता है। स्ट्रक्चर को एक बार ध्यान रखेंगे। स्ट्रक्चर में क्या है, पहले आप डबल बॉन्ड OH जरूर बनाइए और उसके बाद OH बनाने की कोशिश करते रहिए। जैसे देखिए इसका स्ट्रक्चर बनाना है तो S डबल बॉन्ड OH कर दीजिए, बाकी हाइड्रोजन को भी यूज करना है तो एक और OH लग गया और जो ऑक्सीजन बच गया उसको डबल बॉन्ड O से जोड़ दिया, बन गया स्ट्रक्चर, खत्म हो गया। अब वही चीज यहां पर भी लगेगी, देखिए प्लस वन ऑक्सीडेशन स्टेट रहेगा तो हाइपो अस बनेगा, तो हाइपोफ्लोरस हाइपोक्लोरस होगा, प्लस थ्री रहेगा तो सिर्फ अस लगेगा तो क्लोरस बनेगा, ये आपका S C L O two है। और अगर प्लस थ्री के जगह पर फाइव कर दीजिएगा तो इक लगेगा, क्लोरिक हो जाएगा, S C L O three हो जाएगा। और अगर आप सेवन कर देंगे तो पर क्लोरिक हो जाएगा, ये S C L O four हो जाएगा। स्ट्रक्चर बनाना उसी तरह से बड़ा ही आसान है, जैसे आपको S C L O four का बनाना है तो C L double bond O H लगा दीजिए, बाकी यहां पर ऑक्सीजन को डबल बॉन्ड से जोड़ दीजिए, गिन लीजिए एक दो तीन चार ऑक्सीजन हो गया, स्वाहा हो गया, तो ये आपका खत्म हो गया। अब रिएक्शन की बात कर लेते हैं, तो रिएक्शन में सबसे पहले हम लोग N2 का प्रिपरेशन देखते हैं। तो N2 आपके एटमॉस्फेयर में पाया जाता है, तो N2 बनाने के लिए हम लोग क्या करते हैं, पहला मेथड यूज करते हैं कमर्शियल मेथड। आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि N2 बनाने का कमर्शियल मेथड क्या है, तो आप क्या बताएंगे, liquefaction and fractional distillation of air से किया जाता है। मतलब पहले एयर को लिक्विफाई किया जाता है फिर गर्म किया जाता है। तो जो आप देखेंगे कि आपका नाइट्रोजन का बॉइलिंग पॉइंट कम है क्योंकि इसका मास कम है, और आपका O2 का ऑक्सीजन का ज्यादा है जिसका मास ज्यादा है, तो पहले टेम्परेचर लो टेम्परेचर पे N2 release हो जाएगा, N2 उड़ जाएगा, O2 बच जाएगा, N2 अलग हो गया, O2 अलग हो गया, आपने इस मेथड से N2 बना लिया। अगला मेथड लैब मेथड है जिसमें NH4Cl और NaNO2 को हीट करके N2 बनाया जाता है। मैंने आपको पानी निकालने का मेथड दे दिया है, NH4 पॉजिटिव और Na2 माइनस यहां पर आके जुड़ जाएगा, यहां से आप पानी निकाल दीजिएगा तो दो एक यहां पर देखिए दो वाटर हम लोग निकाल सकते हैं, तो H4 से आपका H4 ये गायब हो जाएगा तो बन जाएगा N2 प्लस टू वाटर, ठीक है, N2 प्लस टू वाटर और Na प्लस Cl माइनस मिलके NaCl बना लेगा। ये आपको पानी निकालने का BKT दिया जा चुका है। डिकम्पोजिशन ऑफ अमोनियम डाइक्रोमेट से भी बनाया जाता है, यहां से भी आपको पानी निकालना सिखाए हैं। N2H8Cr2O7 से चार वाटर निकाल दीजिए तो आठ हाइड्रोजन गायब हो जाएगा और सात में से चार ऑक्सीजन गायब होगा तो Cr2O3 बच जाएगा, N2 बच जाएगा।
अगला ये आपका VVI है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है कि पूछा जाता है कि ultra pure very pure nitrogen कैसे बनाया जाता है, तो ये बनाया जाता है सोडियम और बेरियम एजाइड के हीटिंग से। ये आपका एजाइड है, एन थ्री माइनस है और ये बेरियम है। तो ये आपको खूब पूछा जाता है कि सोडियम और बेरियम एजाइड को हीट करते हैं तो अल्ट्रा प्योर एन टू आपको मिलता है। अब देखिए अमोनिया का प्रिपरेशन करना है तो ये यूरिया से बनाया जाता है। कैसे होता है रिएक्शन? ये आपका ऐसे रहता है, देखिएगा यहां पर ध्यान से। अरे भाई NH2, NH2, तो होता क्या है, ये NH2 माइनस हट जाता है और OH माइनस यहां से आके जुड़ जाता है, न्यूक्लियोफाइल न्यूक्लियोफाइल को हटाता है और यहां से NH2 माइनस H प्लस के साथ रिएक्ट करके अमोनिया बना देता है और दो OH, एक OH यहां जुड़ता है, एक OH यहां जुड़ता है, तो ये बन जाता है H2CO3, C double bond OH और OH, जहां से पानी निकाल देते हैं तो CO2 में कन्वर्ट हो जाता है। ये सारी चीजें आपको समझनी है तो ऑलरेडी मैं समझा चुका हूं। अगला मेथड बहुत है इंपॉर्टेंट है, अमोनिया बनाने का जो मेन मेथड है ये हाबर्स प्रोसेस से बनाया जाता है। इसमें आपको N two plus H two से अमोनिया बनता है और इसमें आपको कैटलिस्ट पूछा जा सकता है। कैटलिस्ट इसमें FeO2 मेन कैटलिस्ट होता है, Al2O3 और K2 भी पाया जाता है, but FeO3 is the main catalyst. आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं अदर रिएक्शन का। तो इसमें दो रिएक्शन ध्यान रखिएगा कि जब ZnSO4 का NH4O से कराया जाता है तो यहां आपका व्हाइट पीपीटी बनता है, हाइड्रोक्साइड बनता है, लेकिन वही जब FeCl3 से कराएंगे तो यहां पर ब्राउन पीपीटी बनता है और Fe2O3 बनता है, ऑक्साइड बनता है। यहां ऑक्साइड हाइड्रोक्साइड बन रहा है, यहां ऑक्साइड बन रहा है। होता क्या है कि यहां भी FeOH होल थ्राइस बनता है, जहां से हम लोग पानी निकालते हैं जो आपको बताया जा चुका है, तो क्या बनता है, यहां से Fe2O3 बन जाता है। दूसरा अमोनिया लिगेंड की तरह भी काम करता है, तो Cu2 प्लस के साथ रिएक्ट करके डीप ब्लू कलर का कॉम्प्लेक्स बनाता है, Ag प्लस के साथ कलरलेस कॉम्प्लेक्स बनाता है, क्योंकि Ag प्लस में अनपेयर इलेक्ट्रॉन नहीं होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं नाइट्रिक एसिड के प्रिपरेशन की। खूब पूछा जाता है, HNO3 बनाना बहुत आसान है। Na यहां पर देखिए NO3 माइनस होगा, यहां से H प्लस आएगा, मिलके आपका HNO3 बन जाएगा। ये पहला मेथड है। ओसवाल में प्रोसेस इसका मेन मेथड है। ओसवाल प्रोसेस आपसे पूछा जाएगा, HNO3 किस मेथड से बनाया जाता है, ओसवाल प्रोसेस से बनाया जाता है, ये आपसे सवाल आएगा, तो आप ओसवाल प्रोसेस को याद रखिएगा। और इसमें क्या किया जाता है, अब पीटीआरएस कैटलिस्ट लिया जाता है, यह भी क्वेश्चन आपसे डायरेक्ट पूछा जाता है। तो NH3 और O2 लिया जाता है तो NO बनता है, फिर NO को जब O2 से रिएक्ट कराते हैं तो NO2 बनता है, ऑक्सीडेशन हो जाता है, और NO2 को H प्लस से रिएक्शन कराते हैं तो यहां पर डीपीपी रिएक्शन हो जाता है, यहां से चला जाता है 5 में और यहीं से चला जाता है क्या प्लस टू में, डिस्प्रोपोर्शनेशन रिएक्शन हो जाता है और HNO3 बन जाता है। HNO3 का जो नेचर होता है यह बहुत अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है। इसमें दो चीज ध्यान रखना है कि जब भी कॉन्क HNO3 लेंगे तो हमेशा HNO3 रिड्यूस होके NO2 में जाएगा। देखिए यहां भी कॉन्क है तो NO2, यहां भी कॉन्क है तो NO2, लेकिन डाइल्यूट रहेगा तो गड़बड़ होगा। देखिए जैसे कॉपर के साथ डाइल्यूट HNO3 लगाएंगे तो NO बनता है, क्योंकि कॉपर यहां रिड्यूसिंग एजेंट का काम कर रहा है, लेकिन जिंक के साथ लगाएंगे डाइल्यूट HNO3 तो N2O बनता है। बहुत बार पूछा गया सवाल है, ध्यान रखिएगा। यहां पर हो क्या रहा है, Zn ज्यादा अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट है, Zn क्या है, ज्यादा अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट होने की वजह से क्या कर रहा है, Zn प्लस फाइव को रिड्यूस करके, इस प्लस फाइव को रिड्यूस करके यहां प्लस वन में भेज रहा है, लेकिन ये ज्यादा अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट नहीं है तो ये प्लस टू में ही भेज पा रहा है। तो इस वाले में NO बन रहा है, लेकिन इस वाले में N2O बन रहा है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। और बाकी ये ऑक्सीडाइज तो करेगा ही जीरो को प्लस टू में, ठीक है। और साथ ही साथ यह भी ध्यान रखिएगा कि HNO3 chromium और अल्युमिनियम जैसे मेटल को रिएक्ट नहीं करवा पाता है, ऑक्साइड फिल्म लेयर बन जाता है। दूसरा ये आपके रिएक्शन है तो क्या करता है, किसी भी कंपाउंड का आप रिएक्शन कराइएगा किसके साथ, HNO3 के साथ, तो उसके इक फॉर्म में उसको कन्वर्ट कर देता है और खुद NO2 में कन्वर्ट हो जाता है। जैसे देखिए आयोडीन को भेज देगा इक फॉर्म में प्लस फाइव, पर इक में नहीं भेजेगा, इक में भेजेगा, सात में नहीं भेजेगा, पांच में भेजेगा और खुद NO2 में कन्वर्ट। कार्बन को भेज देगा CO2 में, सल्फर को भेज देगा H2SO4 में, यहां पर प्लस सिक्स इक होता है, इक फॉर्म में भेजेगा खुद NO2। हर जगह कॉन्क HNO3 NO2 में कन्वर्ट होता है। P4 को H3PO4 में भेज देगा, रिएक्शन हो गया, क्योंकि ये भी आपका इक फॉर्म है, इक फॉर्म में भेजता है, याद रखिएगा। अब हम लोग बात करेंगे फॉस्फीन का, तो फॉस्फीन का रिएक्शन बड़ा ही आसान होता है, या तो आप कैल्शियम फॉस्फाइड का वाटर से करा दीजिए या HCl से करा दीजिए, दोनों जगह पर PH3 बन जाता है, बहुत ही आसान रिएक्शन है। अगेन ये रिएक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है, आपसे बहुत ज्यादा पूछा जाता है कि P4 प्लस NaOH जब वाटर से करता है तो PH3 और सोडियम हाइपोफॉस्फाइड बनता है, NaH2PO2 बनता है। इसको डायरेक्टली रट लीजिए, एग्जाम में आ सकता है। ये दोनों रिएक्शन तो बहुत ईजी है, आपको बताया जा चुका है। अब अगला रिएक्शन जो आपको ध्यान रखना है कि जब P4 का 6Cl2 से कराते हैं तो PCl3 बनता है, और जब P4 का SO2Cl2 से कराते हैं तो आप देख रहे हैं यहां पर PCl3 बनता है। लेकिन अगर मैं यहां पर P4 प्लस 10Cl2 ले लूं, 10Cl2 ले लूं तो PCl5 बन जाता है। P4 प्लस SO2Cl2 ले लूं प्लस सिक्स ऑक्सीडेशन सल्फर कर दूं तो PCl5 बन जाता है। आगे आपको दिखाया जाएगा जब आपका PCl3 वाटर से रिएक्शन करता है तो ऑक्सीडेशन नंबर चेंज नहीं करता है, यहां तीन है तो यहां भी तीन रहता है, ठीक है। और अब कुछ रिएक्शन है कि जब भी PCl3 रिएक्ट करता है OH कंटेनिंग ग्रुप से तो OH को रिप्लेस कर देता है Cl से, OH को रिप्लेस कर देता है Cl से और खुद H3PO3 में कन्वर्ट हो जाता है। PCl5 देखिए 10Cl2 से करेगा तो PCl5 बनेगा, SO2Cl2 से करेगा तब भी PCl5 बनेगा, और यहां पर भी हाइड्रोलिसिस होगा तो ऑक्सीडेशन नंबर नहीं चेंज होगा, पांच है तो यहां भी पांच रहेगा, पहले POCl3 बनेगा फिर इसका कराएंगे तो पांच है तो पांच ही रहेगा, H3PO4 फाइनली बन जाएगा।
और PCl3 को हीट करते हैं तो Cl, PCl3 और Cl2 में ये टूट जाता है। ये रिएक्शन भी इंपॉर्टेंट है। देखिए ये भी OH को Cl से रिप्लेस कर देता है, OH को Cl से रिप्लेस कर देता है। और एक और काम करता है कि जब PCl5 को मेटल से रिएक्ट कराते हैं तो ये खुद टूट जाता है PCl3 प्लस Cl2 में। Cl2 ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह बिहेव करता है और Ag को कन्वर्ट करता है Ag प्लस में, Sn को Sn प्लस फोर में, तो ये रिएक्शन हो जाता है। ठीक है, अब हम लोग ऑक्सीजन की बात करते हैं प्रिपरेशन का। तो ऑक्सीजन में क्या होता है, KClO3 को हीट करते हैं तो KCl प्लस O2 बनता है और ऑक्सीजन आपको ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह बिहेव करता है। तो अगर आप लेंगे वैसे मेटल का ऑक्साइड लेंगे जो रिएक्टिविटी सीरीज में लो है तो उनको भी हीट करने से आपका ऑक्सीजन मिल जाता है, और अगर आप हायर ऑक्सीडेशन स्टेट वाले ऑक्साइड लेंगे उनसे भी आपको ऑक्सीजन मिल जाता है। यह रिएक्शन है, जिससे रिएक्शन करेंगे उसका ऑक्साइड बनाएगा, जिससे रिएक्शन करेंगे उसका ऑक्साइड बनाएगा, जिससे रिएक्शन करवाएँगे उसका ऑक्साइड बनाएगा, जिससे कराइएगा उसका ऑक्साइड बनाएगा। यहां पर Zn का भी कराया और सल्फर का भी कराया, जो जो मिलेगा सबका ऑक्साइड बनाएगा। अब सल्फर डाइऑक्साइड का प्रिपरेशन बहुत आसान है, सल्फर प्लस O2 से SO2 बनता है और ये रिएक्शन बहुत इजी है। इससे आप कंबाइन कराएगा H2SO3 बनेगा, जहां से पानी निकाल दीजिएगा तो आपका वाटर प्लस SO2 बन जाता है। ठीक है, और अब यहां पर देखिए, यहां पर O2 से कराइएगा, ये, ये पूछा जाता है कि SO2 बनाने का इंडस्ट्रियल मेथड क्या है, तो इंडस्ट्रियल मेथड आपके सामने लिखा हुआ है। आप FeS2 को जब O2 से रिएक्ट कराएंगे तो Fe का भी ऑक्साइड बनाएगा और सल्फर का भी बनाएगा, तो यहां से SO2 बन जाएगा। ये चिपका चिपकी रिएक्शन है, SO2 Cl2 से करता है तो SO2 Cl2 बना लेता है। This is very easy. Moving forward चलिए देखते हैं। अब ये रिएक्शन आपका सल्फ्यूरिक एसिड का प्रिपरेशन है यूजिंग द कॉन्टेक्ट प्रोसेस। याद रखिएगा कॉन्टेक्ट प्रोसेस से होता है और कैटलिस्ट यूज करते हैं V2O5। तो SO2 का O2 से रिएक्ट कराते हैं SO3 बनता है, और SO3 का जब हम लोग H2SO4 से रिएक्ट कराते हैं तो H2SO7 बनता है। चिपका चिपकी रिएक्शन है, आपस में जाकर चिपक गया है, कोई चेंज नहीं हुआ, चिपका के देख लीजिए। और यहां पर H2SO4 की खास बात है कि किसी भी कंपाउंड के साथ आप इसको लगाएंगे तो क्या करेगा, ये तुरंत सारा पानी निकाल के कार्बन दे देता है। अच्छा, इसमें एक स्टोर एक और स्टेप है कि जब H2SO7 का हम लोग वाटर से रिएक्शन कराते हैं तो यहां से तब जाके H2SO4 बन जाता है। तो H2SO4 का प्रिपरेशन होता है कॉन्टेक्ट प्रोसेस से। अब ये भी एक क्या करता है, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह बिहेव करता है, कॉपर को भेज देगा कॉपर प्लस टू में और खुद SO2 में कन्वर्ट हो जाएगा, सल्फर को SO2 में कन्वर्ट कर देगा, कार्बन को CO2 में कन्वर्ट कर देता है। अब यहां पर कुछ रिएक्शन और इंपॉर्टेंट रिएक्शन है कि जब अगर आप F2 लेते हैं तो आपको याद होगा कि F2 ज्यादा अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है Cl2, Br2 और I2 से। तो यहां पर कैसी रिएक्शन हो जाती है कि जो ऊपर वाला नीचे वाले को रिड्यूस ऑक्सीडाइज करता है, तो F2 किस किस को कर देगा, इन सबको कर देगा, इन सब के Cl माइनस को भी करेगा, Br माइनस को करेगा, I माइनस को भी करेगा, लेकिन Cl2 अपने नीचे वाले को करेगा तो Cl2 आपका Br और I को ही करेगा और Br सिर्फ I को करेगा। उसी तरह से F2 ज्यादा अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है तो वाटर को ऑक्सीडाइज करके O2 में कन्वर्ट कर देगा, लेकिन अगर इसके जगह पर आप क्लोरीन ब्रोमीन ले लेंगे तो डीपीपी रिएक्शन होगा, HX बनेगा और HOX बनेगा, याद रखिएगा।
चलिए आगे बढ़ते हैं और क्लोरीन की बात करते हैं, हमारा लास्ट टॉपिक है। तो क्लोरीन का प्रिपरेशन में क्या ध्यान रखना है कि ये आपका ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, ये निगेटिव ऑक्सीडेशन स्टेट है, तो आपको बीकेटी पता है कि निगेटिव से हमेशा जीरो में जाता है, तो ये माइनस से जीरो में चला जाएगा, यहां माइनस वन से जीरो में चला जाएगा। उसी तरह से ये भी क्या है, माइनस से ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, तो क्या करेगा, माइनस को जीरो में भेज देगा, सी एल टू बन जाएगा। और बनाते हैं हम लोग जो मेन प्रोसेस है क्लोरीन बनाने का, डेकॉन प्रोसेस से बनाते हैं, जहां C U C L two catalyst होता है, तो हम लोग O2 लेते हैं ऑक्सीडाइजिंग एजेंट और यहां पर माइनस ऑक्सीडेशन स्टेट में HCl, तो ये कन्वर्ट हो जाता है Cl2 में बन जाता है। और ब्राइन सॉल्यूशन के इलेक्ट्रोलिसिस से भी बनता है, ब्राइन सॉल्यूशन NaCl water को कहते हैं, जहां से आपका बनता है NaOH plus Cl2 plus H2। चलिए आगे बढ़ा जाए और ये कुछ ऑक्सीडाइजिंग एक्शन के रिएक्शन है। आपका Cl2 बहुत अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, तो सबको ऑक्सीडाइज करता है, Al को करेगा, आयरन को करेगा, Fe को करेगा, फॉस्फोर, देखिए ये रिएक्शन आप जानते हैं PCl3 में कन्वर्ट हो जाएगा, ये आपका H2Cl2 बना देगा। तो ये सारे ऑक्सीडाइजिंग रिएक्शन है। अगेन दो रिएक्शन ये आपको बता रहा हूं, श्योर शॉट आने का चांस है कि अगर कोल्ड डाइल्यूट NaOH लेंगे तो आपका Cl2 के साथ बनता है NaOCl NaCl, लेकिन हॉट कॉन्क लेंगे तो NaCl के साथ NaClO3 बनता है, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए अगेन आप एक और चीज ध्यान रखिएगा कि जब आपका कैल्शियम हाइड्रोक्साइड से Cl2 react करता है तो ब्लीचिंग पाउडर बनाता है, जिसका फॉर्मूला आपके सामने दिया गया है, ठीक है। और हाइड्रोजन कोलाइड्स में आपको रिएक्शंस में ज्यादा ध्यान देने की जरूरत नहीं है, बस इतना ध्यान रखना है कि अगर आप थ्री पार्ट लेते हैं HCl और वन पार्ट NHNO3 तो बनता है एक्वा रेजिया, और ये आपके गोल्ड और प्लेटिनम को क्या करता है, क्या करता है, ऑक्सीडाइज कर देता है, उनका रिएक्शन आपके सामने दिया हुआ है। इंटर हैलोजन दो हैलोजन से मिलके बनते हैं, जैसे F2 और F2 और Cl2 का बनेगा तो ClF बनेगा, I2 और Cl2 का बनेगा तो ICl3 बनेगा, Cl2 और F2 का बनेगा तो ICl3 बनेगा, ठीक है। तो थ्री है तो थ्री बनेगा, देखिए वन है तो वन, देखिए थ्री है तो थ्री, फाइव है तो फाइव बी आर एफ फाइव, पांच फाइव एफ यहां देखिएगा तो वो भी यहीं रहेगा। और एक और चीज ध्यान रखिएगा कि इंटर हैलोजन हमेशा ज्यादा रिएक्टिव होता है हैलोजन से, मतलब ClF से ज्यादा रिएक्टिव कौन होगा, ClF ज्यादा रिएक्टिव होगा Cl2 से। इंटर हैलोजन मतलब दो हैलोजन से मिलके जो कंपाउंड बना है उसको इंटर हैलोजन कहते हैं। अब आपको ध्यान रखना है ग्रुप नंबर 18 में कि फर्स्ट कंपाउंड कौन सा बना था, तो ये पहला कंपाउंड है किसका, इनर्ट गैस का जो बनाया गया था, और इसी को बाद में कन्वर्ट कर दिया गया था। पहले देखिए ये बना था और सेकेंड नंबर पे ये बना था, तो कई बार आपको पूछेगा तो ऑप्शन में ये देगा, कई बार ये देगा, तो ये पहला इनर्ट गैस का कंपाउंड है, आप इसको ध्यान रखेंगे। और ये कुछ रिएक्शंस हैं, जब XC का F2 से करते हैं तो XC F2 बनता है, F2 ऑक्सीडाइज कर देता है XC को, और जब F2 one is to five ratio में लेते हैं तो XC F4 बनता है, वन इज टू ट्वेंटी में से तो वन XC F six बनता है। ये आप रिएक्शन ध्यान रखिएगा, ये स्ट्रक्चर ध्यान रखिएगा, इसमें लोन पेयर निकालना ध्यान रखिएगा। लोन पेयर अगर आपको निकालने आता है, स्ट्रक्चर निकालने आता है, यहां से एक सवाल बन सकता है। जैसे आपसे पूछ सकता है कि XC F4 में कितना लोन पेयर होगा, तो आठ इसमें होता है, चार फ्लोरीन ले गया, बच गया चार, चार मतलब।
दो लोन पेयर। आपसे पूछेगा XeOF4 में कितना लोन पेयर होगा, तो आठ होता है, दो ऑक्सीजन ले गया, चार फ्लोरीन ले गया, बच गया कितना, दो, तो मतलब क्या दो बाई दो एक आपका आंसर आ गया, तो एक लोन पेयर आ गया। तो लोन पेयर स्ट्रक्चर पे फोकस रखिएगा। ये उम्मीद करते हैं थोड़ा सा जो मैंने प्रॉमिस किया उससे ज्यादा समय लग गया, बट ठीक है पूरा दे दिया है, कुछ भी छोड़ा नहीं है, आधे घंटे में पूरा कंटेंट आपको मिल रहा है, पढ़ के जाइए। ऐसा कमेंट मत करिएगा कि सर 20 मिनट बोल के आधा घंटा लगा दिए, ठीक है, इंसान है, कंप्यूटर नहीं है, फ्लो फ्लो में पढ़ाते हैं, पाँच दस मिनट आगे पीछे हो सकता है। आप मेरे एफर्ट्स को बर्बाद मत होने दीजिएगा, पूरा सवाल एग्जाम में करके आइएगा और मुझे जरूर बताइएगा, और भी कोई जरूरत है जरूर बताइए, मैं यही खड़ा हूं। मैं हमेशा कहता हूं अभी गनीमत है सब्र मेरा, लबालब भरा नहीं हूं, वो मुझे मुर्दा समझ रहा था, अभी मैं मरा नहीं होता, अभी मैं जिंदा हूं। इनऑर्गेनिक में जो भी जरूरत है जरूर बताइए और ये वीडियो देख के जरूर जाइए। All the best for your CUET exam, bye bye.